लेट A is a set 1,2,3,4, B is a set 1,2,3 and C is a set 2,4 तो हमें given है कि हमें all sets x बताने जो क्या क्या करते हैं conditional first part में कि x is a subset of B and x is not equal to B and x is not a subset of C तो अगर हम देखेंगे तो x के क्या क्या subset हो सकते हैं ठीक है तो हमें वो सारे जो sets होंगे वो लिखने हैं ना तो इसमें set में पहला set क्या possible है C, अब x क्या है, B का subset है तो हो सकता है इसका एक element 1 हो जाए है ना यही subset हो इसका तो 1 क्या C का subset है, नहीं तो यह हमारा set हो जाएगा, ठीक है हम 2 ले सकते हैं only नहीं, 2 नहीं ले सकते हैं because 2 क्या है C का subset है 3 ले सकते हैं? हाँ 3 ले सकते हैं because 3 B का subset है and not equal to B भी है और 2,4 का part भी नहीं है अब pair में लेके देखते हैं तो अगर मैं 1,2 ले लो ठीक है? 1,2 1,2 मैं ले सकता हूँ क्योंकि C का subset नहीं है 2,3 को भी ले सकता हूँ and 3,1,3 को भी ले सकता हूँ but मैं 3 को साथ में ले सकता 1,2,3 क्योंकि उस case में यह equal to B हो जाएगा और हमें given है equal to B नहीं है तो हमारे कितने है अपके बल हमारे only 5 sets possible लें कि इसमें first part के लिए now similarly अगर मैं second part देखूँ हूँ तो second में क्या है X is a subset of B but not क्यों हो जागा तो B part में बस एक different है क्या कि इसमें क्या है हमें given है कि X is not equal to B है but इसमें क्या है हमारा X equal to B भी हो सकता है है ना बट इसमें भी हमें given है कि X जो है वो C का element नहीं होना चाहिए तो बस क्या होगा ये condition तो same है बस एक condition हमारी क्या जाएगी इस वाले में हमारे पास में एक element और add हो जाएगा और वो add क्या हो जाएगा हम इसमें क्या कर सकते हैं 1 और 3 तो हो गई सही 2 नहीं होगा क्योंकि C का element नहीं है अब 1,2 भी होगा 2,3 भी होगा and 1,3 भी होगा लेकिन एक हमारा क्या है वो अला भी possible होगा जिसमें पूरा का पूरा भी है because इसमें हमें x not equal to b भी नहीं गिवन है पूजेक 1,2,3 यह भी possible होगा तो यह सारे हमारे total sets देंगे second part के लिए